स्वाद वेदा में आजम बना रहे हैं बत्वे कराई था तो इसके लिए दो मुटी बत्वे के पत्ते लिए हैं इन्हें हमें अच्छी तरह से वोश कर लेना है वोश करने के बाद अपेली में डाल कर इसमें थोड़ा पानी दा देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे बॉइल ह आप इसे नमक हो गये वह दो हुने के लिए रख देंगे मेन इससे ढब डिया है रगदें और आप देखेंगे पत्ते शी तरह से बॉइल हो गये हैं तो अब हम गेस बंद कर देते हैं और इसे धंडा होने देते हैं और इसी पीचे बाल में ले रहे हूं एक से तेलकर कद इसमें डालेंगे आधा चोटा चमाज सोंक पाउडर, आधा चोटा चमाज जीरा पाउडर, ञीलशा सेनगा और आधा चोटा चमाज काले मिश मिशंच पाउडर भी एट कर रही हूँ इन सबीको हम हमें अच्तब़ा से मिक्स कर देना हैं। इसके बाद जो हमने बत्वे को बॉइल किया था उसे भी ग्राइन करके हम इसमें मिक्स कर देंगे वर हैंड विसकर से इसे हम ऐसे दरा से मिक्स कर देना इसके पाद लेंगे हम तड़का पेर और इसमें डालेंगे दो छोटे चमज घींगी के गरम होने पर एक चोटा चमज एक बारी कटी हुई हरी में चो राजा चोटा चमच्टाल मिश डालकर खड़का बना लेंगे और इसे डालेंगे हम देया किये हुए दहीं पर और इलिए बत्वे का रायता बन कर तैया रे